लखनऊ के मड़ियांव इलाके से हुए एक बुजुर्ग व्यापारी के अपहरण का वीडियो सामने आने के बाद इसे लेकर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। दरअसल Lucknow police का दावा है कि यह कोई किडनैपिंग नहीं थी, बल्कि नेपाल पुलिस 12 साल पुराने हत्या और लूट के केस में व्यापारी को गिरफ्तार करके ले गई है। 28 सितंबर को हुई इस घटना के cctv फुटेज में साफ नजर आ रहा है कि एक सफेद रंग की कार से दो लोग उतरते हैं, स्कूटी से आ रहे किशोरी लाल को जबरन कार में ठूंसकर चल देते हैं। इस दौरान पीछे से दो बाइक सवार युवक आते हैं, उनमें से एक किशोरी लाल की स्कूटी को ले जाता है। अब सवाल उठता है, जब नेपाल पुलिस लखनऊ पहुंची तो क्या स्थानीय पुलिस को सूचना दी गई थी? अगर वाकई किशोरी लाल सोनी को गिरफ्तार करने वाले नेपाल पुलिस के लोग थे तो कानूनी प्रक्रिया का पालन क्यों नहीं किया गया? क्या नेपाल पुलिस या किसी भी अन्य देश की पुलिस इस तरह भारत में घुसकर किसी नागरिक को उठाकर ले जा सकती है? किशोरी लाल को लखनऊ से उठाया गया तो फिर उनकी गिरफ्तारी नेपाल भारत बॉर्डर से क्यों दिखाई गई? अपहरण के बाद किशोरी लाल सोनी की स्कूटी ले जाने वाले लोग कौन थे और ये स्कूटी फिलहाल है कहां? अब ये भी जान लीजिए कि नेपाल का 12 साल पुराना वो केस है क्या। पुलिस के मुताबिक 2004 में किशोरी लाल की बेटी दीपा की शादी नेपाल के प्रतिष्ठित सराफा व्यापारी दीपक हेमकर से हुई थी। शादी के 2 साल बाद जब दीपा किसी बीमारी के इलाज के सिलसिले में मायके आई, उसी दौरान नेपाल में उसके पति, सास ससुर, ददिया सास और नौकर की हत्या हो गई। हत्यारे 29 लाख के जेवरात भी लूट ले गए थे। जांच के दौरान किशोरी लाल के परिवार से भी पूछताछ हुई थी और अब 12 साल बाद पुलिस उन्हें इस तरह गिरफ्तार करके ले गई। अगर हत्याकांड में किशोरी लाल की कोई भूमिका है तो जाहिर है उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन जिस तरह से उन्हें किडनैपिंग के अंदाज में भारत से उठाकर नेपाल ले जाया गया, उसे किसी हाल में सही नहीं ठहराया जा सकता। ये न सिर्फ एक नागरिक के कानूनी अधिकारों का हनन है, बल्कि देश की सुरक्षा और संप्रभुता पर भी सवाल खड़े करता है। एनबीटी ऑनलाइन की रिपोर्ट।